अब नॉर्मली हम किसी भी compound में hybridization को निकालती कैसे हैं तो ये आपका एक important होता है इसके कई तरीकी के rules है first के लिए हम इसको जनुए तीन classes में classify गरखते हैं first organic compounds के लिए second आपका inorganic accept coordinate compounds and third class है आपकी coordinate तो इसको तो third class के जो compounds है coordinate इनको तो हम coordinate compounds दिस्कस करेंगे इन दो compound के लिए हम discuss करते हैं तो हमेशा की ध्यान रखे हैं कि single bond जो होता आपका यह तो हमेशा की देखे हैं we to do the दिखे हैं we to do the one sigma one five triple bond 1 सिगमा and 2 पाइफ ठीक है और जो लोन पियर है उनको भी आप रखते हैं ठीक है तो लोन पियर को भी आप गन्सीडर करने हैं लोन पियर और बॉन पियर के आउते जैसे आपकी अमोनिया है यह अमोनिया के 5 इलेक्टरॉंस होगे इसके साथ आपके यह जो आपके आमोनिया है तो इसके साथ आपके आपके यह आपके क्या होगे पाल्पियर यह आपका लोन पेर जो है आपके इन में ध्यान के लोन पेर लोन पेर तेंट इंटरेक्शन जागा वोती है तो फॉस्टली जो आपके जो लोन प्या है वो भी जमेट्री में या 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 पाउंड के पास चार सिंग माउंड होते हैं से कारवन काम एक्जामपल ले तो आपका कौनसा होगा तो आपका SP3, 3 सिगमा होगे, तो आपका SP2, और 2 सिगमा होगे, तो आपका SP3 होगा, तो जैसे आपका माननीजी, और एक से ज्यादा भी टाइप का हैवडाइशन एक माननीजी नहीं पर सकते हैं, जैसे माननीजी, यह आपका एक compound है, CH3, CH, double bond, C, H bond C, triple bond, CH, ठीक, एक सिसका आपका SP3 को थोड़ा ध्यान से जेखें गई, तो इसमें आपका सिगमा है, यह सिगमा है, यह पाई, यह पाई, यह पाई, ठीक है, इस hydrogen atom को आपको अलग कर दे, थोड़ा सा उपन कर लें इस structure को, जैसी हो गया, इसको भी ऐसी कर लें, और H3 को भी, ऐसी कर लें, तो यह सिगमा, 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 यह पाई, यह सिगमा, तो बॉन्ड जो होता है आपका, दोनों ही उसका होता है, आटम्स का, तो यह 1, 2, 3, 4, 5 जो आपको नमबर डाने थे, कारवन, तो इसमें आप जेखें कि इस क इसप कितने सिगमा यहाने कि s2- इसके पास कित्ते सिंगा है one, two, three, तीन सिंगा है लित इस पर स्पाइज कन जिमा है? आपका रहर Recovery Sum कान सा है, अ़छा क्वैक रह development य। इसमें आपका वा सिंगा है। तो क्या है तो इसमें sigma और पाई की रेशिο निकालने के लिए आप इससकर न रहाएं कि GY Brent कि यह सी है यह мест है कि kicking झीण डिशिजण बॉंड आज तो जिदने भी सिंगल ओंड आई इसार सिगमा द two यह सीखमा है, यह सीख मावनघ्जूंचा अ मह से कम करtirit है यह पाहए, तो कादन के फास किस्ते सिखमा मॉन्ट है? बारा सिख मा है और पाई तीन है टोटल बेन इम्हाल के Г, तो इसमें सिखमा पाई की शिशो का आप जाएगी? यह आपका ID में कुश्य है आच चुपा है अब इसमें hybridization कैसा होगा तो एक कारवन पास देगी कितने सिग्मा है एक दो ती ठीक है और चौता पॉर्ण वो पाई है कारवन की चार वेलेंसी होती है तो तीन सिग्मा है यानि इसमें कौन सा hybridization होगा SP2 तो बेंजीन में जो हर एक कारवन एटम है उसमें SP2 hybridization होता है और इसकी शेप क्या होती है प्लाट तो इस तरीके साम और गनिक केमिस्टी में hybridization में जो कोश्यन है वो इस तरीके से करते हैं कि उनको पास सिग्मा पाई गॉर्ण को काउंट कर लेते हैं उसके बाद जैसे आपका क्यों सा hybridization होगा तो इसके पास सिग्मा होगा और एक एक लोन पेर हो गया तो दो सिग्मा प्लस वन लोन पेर that is equal to 3 होगा तो यह आपका SP2 hybridization होगा इसी तरीके से यह आपको compound गया था है एन एच जिसकों क्या बोलते है पिप्रिवीन ठीक है तो एन एच को आप ऐसे भी समझ सकते हैं कि N bond H तो यह सिग्मा है सिपास यह सिग्मा और एक लोन पेर है तो इस में जो आपका hybridization क्या हो जाएगा SP3 तीन सिग्मा प्लस एक लोन पेर तो यह आपका SP3 hybridization होगा तो इस तरीके से आपने इसमें यह चीजें ध्यान दो कि लिए जैसे मानने जी आपका hybridization है ठीक है तो इसका जो ऑक्सीजन में जो है वो कौन सा अप्लाइशन होगा तो ऑक्सिन के पास दो लोन पेर रिप्रेजेंट है यह सिग्मा यह सिग्मा तो आपका है hybridization का जाएगा SP3 दो लोस एक सिग्मा प्लास टू लोन पेर ठीक है तो इसमें hybridization आपका SP3 तो नाउ वी दिसक्स अबाओ विल वर्क आउट धी hybridization किस मॉलीकूल में किस तरीक हाइड डाइशन होगा उसको हमें दिसक्स करना तो इन आगे निक कंपाउंस में इसके लिए हमें इस पागुना यूज़ करते हैं H is equals to 1 by 2 V plus M minus C plus A ठीक है H is equals to number of hybridized on this ठीक है यह दिए आपके actual value 2i it means SP3i then SP2 4i then SP3 5i SP3D hq value 6i SP3D2 hq value 7i SP3D3 और V क्या होता आपका V is the number of valence electron in central atom 10 is equals to number of monovolent atoms 10 is equals to number of monovolent atoms 10 is equals to number of monovolent atoms 14 is equals to catch on a x does darf 16 is equals to charge on anim Educating यह सारे जो parameter है हम लोग use करते हैं For example हम लोग ह 2 हो रेते हैं अगी हो ह है है C x 2 में कौन सा inhibition है इसके नियहें V की वाल्य वितनी हो जाएगे नहांगी, 8, M की वाल्यू, 2, C इस इकास तो 0, and A इस इकास तो 0. तो आपका H इस इकास तो क्या जाएगा, 1 by 2, V plus M minus C plus A, that is equals to 4. यह इसमें आपका SP3 hybridization होगा. अब इसके हम और examples लेटें, जैसे PCL 5. PCL 5 में H is equals to 1 by 2, Central atom कौन सा है, Phosphorus, इसके पास कितने है, 5, Valence electron है, plus 5, आपके Monovalent atom है, minus 0, plus 0, that is equals to 5. तो इसमें आपका हम जाएगा SP3 hybrid, जैसे आप Nitry time लेते हैं, तो इसमें आपका H is equals to V, आपका कितना होगा, 5, M is equals to 0, और A is equals to 1, तो आपने स्वेरोले value पूट करी, 1 by 2, 5, plus 0, minus 0, plus 1, that is equals to 3, तो आपका क्या है, SP2 hybridization, जैसे आपने Ammonium ले गया, तो इसके पास V is equals to 5, M is equals to 4, C is equals to 1, A is equals to 0, तो इस value पास ले पूट कर आपने, H is equals to 1 by 2, 5, plus 4, minus 0, और आपका, minus 1, plus 0, that is equals to, आपका दिया 4, यानि की SP3 hybridization, ठीक है, hybridization को निकाल लेंगे, और भी तरीके हैं, जिनको हम लोग, और substances में apply करेंगे, तो hybridization सबसे पहले हम किसी भी molecule की shape जानना चाहते हैं, तो उसमें सबसे पहले hybridization को workout कीजिए, जब आपका hybridization करेक्ट आएगा, तो उसके बाद आप loose dot structure बादिए, loose dot structure के बाद, आप उसमें loan pair और bond pair को देखिए, ठीक है, यदि उसमें कोई भी loan pair नहीं है, तो उसकी फिर एक simplified geometry होगी, और उसमे bond angle भी simplified होगा, यदि उसमें आपका loan pair present होता है, तो फिर हमें उसकी geometry के बारे में सोचना पुलेगा, उसके लिए हम different different cases हैं, जिनको हम आभी आगे discuss करें, तो जैसे आपका खाहिन भी SP hybridization है, और कोई भी loan pair present नहीं है, तो आपको SP hybridization है, इसकी geometry आपकी क्या होती है, लिए है, लिए है, बार्ड आइकलिस में होता है, आपका 120, एक्जाम्पल जैसे आपका बेरियम क्लोट, ठीक है, आपका SP2 hybridization है, तो शेप क्या होगी, ट्राइगोनल, प्लाप्र, और बार्ड आइकल आपका होगा, बार्ड जैसे तीन होने एंगे, और एक्जाम्पल है, BCL, अब SP3 है आपका hybridization, तो इसकी शेप होगी आपकी, टेट्राहेजर, बार्ड आइंगल आपका होगा, 120 degree, थाइस मिनट का, एक्जाम्पल है आपके, नीठे, SP3D, तो आपका इसकी जोगी शेप होगी, ट्राइगोनल, बार्ड आइंगल आपके होगे, 3, 3, 3, 2, 90, इस एग्जाम्पल है आपका, PCL, 5, ठीक है, इसके बार्ड आपका है, SP3D, 2, इसकी शेप होगी, ट्राहेजर, चार एंगल 90 के, और दू एंगल 90 के, एक एबाओ, और एक बिलू, उसके बार्ड आपका SP3, D3, इसकी जो शेप होगी, ट्राहेजर, बार्ड आपके होगे, तो यह जो में में आपके हाइवडाइजिशन है, यह आपके स्लिवस में है, इनके जो फ्री डाहेजर मॉलीगूस के एक्जाम्पल है, उनकी जो शेप है, उनको हम अभी आगे डिसकस करेंगे, आपका जो SP2 हाइवडाइजिशन होता है, इसमें जो ट्राइगर बेज़ प्लानर शेप बताते हैं, वो त्रीके की होती है, ठीक है, एलकीन का मॉलक्यूल है जिसमें 120 एंगल दिखाए गए है और डबल बॉंड को हमने शो करा है ठीक है इस तरीके सा मॉलक्यूल 3-dimensionally situated होता है इसके बाद जो है ये आपकी जो शेप है इसको आप ध्यान से देखें तो that is the trigonal bipyramidal ये तीन एंगल 120 पर जुड़ा हुए है और दो एंगल ये उपर नीचे 90 पर है ठीक है तो ये जो शेप है आपकी trigonal bipyramidal बनाएं आपके और ये जो है आपकी octahedral shape है ठीक है जिसमें ये चार valences 90 के एंगल पर और एक उपर और नीचे है और ये जो है आपका इथेन का molecule है जिसमें 109 degree 28 मिनट के एंगल है ये free rotation आपका possible है जो को हम SP2 hybridization के बारे में बात करते हैं तो अभी तक हमने हैं मन के चले दे कि लोन पियर प्रेजेंट नहीं है SP में तो ख्यार होता ही नहीं है तो यदि लोन पियर प्रेजेंट हो तब किस तरीए से shape होगी तो जैसे आपका example है SO2 ठीक है SO2 में आपने हाइब डाइश निकाला 1 by 2 V plus M minus E plus संफर के पास valence electron के इतने है छे मोनो वैलाइट एडम 0 है फ्लस 0 तो आपका आगया SP do high ठीक है अब इसका आप जो है Lewis dot structure बना के देखते हैं तो Lewis dot structure में इसका यह संफर के दो valence electron होगा है और यह 4 पास 6 यह जो पहले वाला एक्जामपल था इसमें क्या थे तीन बॉर्ण पेयर थे तो यहाँ पर बॉर्ण पेयर प्लस दो बॉर्ण पेयर का जो सम हो दाड़ी तो यहां पर आपको जो है नॉर्मली तो शिप क्या होगी आपकी ट्राइगोनल प्लानल यह सलफार यह यह लेकिन क्या है इस वैलंसी पर लोन पेर आ गया और हमेशा दिहान देखेगा लोन पेर विल नॉट पार्टिसिपेट इन जमेटरी इडिस्टॉट्स दा जमेटरी ल तो आपकी जोड़े शेय बचेगी V-shape और इसको और हम कह सकते हैं band shape और हमेशा जयान रखिएगा कि lone pair lone pair interaction is stronger than lone pair bond pair is stronger than bond pair इंट्रेक्शन से यह आपकी ज्यादा स्ट्रॉंगर होगी तो बन बाइवन हम ऐसे ही और हार्ड आईशन हमें केसिस और उनके एक्जाम्पल्स को डिसकस करेंगे अब जैसे आपका सिग्मा बॉंड प्लस लोन प्यर तो पहला की सिए है कि वहीं चार बॉंड प्लस दिरो का केसे जैसे एक्जाम्पल्स आपका मीथेल का तो इसमें आपकी जो बैक्तरी संपल्सी तेट्रहेंडरल होने जी अब ये आपके तीन है और ये वान है ठीक है दाड़िकोस तो फोर है इस एक्जाम्पल अमोनिया आप इसका लुज जोट्स कर बना के जाएंगे ये बनेगा क्याओं आणा कर दूज तो आपका घुचलेंग जो मुट्स की जो इसके नॉम्मली को मेंट्र हो सब्सक्राइब और आपका यहाँ पर आप आ धितन में पार्टिसेमेट करेंगे इसको अटा दें तो यहां पर जो नौन के पीच में एंगिल है वो अमोनिया में 107 देगली का रहे नहता है क्योंकि लोग को जैस ज्यादा चाहिए होती है और जो शेव बनती है वो आपकी पिरामिडल बन जाती है नेक्स्ट जो हम लोग केस लेंगे वो आपका जैसे दो बॉंड पिया है और दो नोल पिया है दाट इस इकोस टू फो ठीक है जैसे एक्जाम्पल आपका वाटर वाटर का वाटर जालो इस जॉटर सक्चरिया बन जाता है दो बॉंड पियर होगे आपके दो लोल पियर होगे तो यहाँ पर भी आपके बाढ़ेंगे दो शेप होनी चाहिए थी लेकिन जो है लोल पियर आपके जोमेट्री में पार्टिसिपेट नहीं करती है यह जो शेप हो जाईए आपकी वी शेप हो जाईए और वाटर का जो एंगिल होता है यह 104 डिगरी का होता है ठीक है ना वाटर में एंगिल सटके यह आपके 109 से 104 डिगरी का रह जाता है सो हाईएडाजिशन में जैसे आपकी SP3D हाईएडाजिशन होता है तो इसमें आपके बॉंड पियर सिग्मा प्लस लोन पियर नाट इस रिकुस्ट्र फाइए फरस्ट केस आपका यह होता है कि वे यह 5 है प्लस 0 तो आपकी जेमेट्री का होती है आपकी ट्राइवलर लाट तो बीची जेमेट्री जे आपकी ट्राइवलर बाइप्रमेटर लेगी एग्जामपल में अब आपका एग्जामपल जैसे 4 लोग बॉंड पियर प्लस एक लोन पियर नाट इस रिकुस्ट्र फाइए जैसे एग्जामपल इसका SF4 इसमें जैसे SF4 ना आप आप राइट नि 6 प्लस 4 माइनस 0 प्लस 0 that is equals to 5 आगया यानि कि SP3 ली आइटाइशन हो गया अब इसकी जो आप शेप बनाएंगे तो शेप बनाते वखत इसमें आपको यह ध्यान रखना है कि this rule is applicable to understand more electronegative element prefers to stay at axial position whereas lone pair prefers to stay at equatorial position यह आपकी जो है geometry आप मान सकते हैं triangular by parameter ठीक है इसको points सुझाएंगे रहते हैं एक plane के होगए यह पनीच होगए तो यहाँ पर आपने अपने सब लगा दिए हैं F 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 और यह lone pair तो यह lone pair आपको जो मैट्री में participate नहीं करेगा तो net result and shape आपकी यह बचेगी तो यह बचेगी तो इस shape को हम बोलते हैं seesaw shape तो इस shape को हम बोलते हैं seesaw shape और next case है आपका इसमें 4 और 3 and 2 का जिसका example जैसे आपका CLF 3 है CLF 3 का आपको जो है hybridization निकाले तो है LCC बस्टू 1 by 2 7 plus 3 minus 0 plus 0 तो आपका 5 आपका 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 इस पी 3 D hybridization structure बनाए Lewis dot तो इसकर यह बनेगा आपका 3 2 3 4 ठीक है और 5 6 7 यह आपका एक flow in atom आपका यह जूसरा flow in atom आपका यह आपका तीसरा flow in atom आपके तो आपके इसके पास 3 bond pair और एक loan pair हो गया तो आपके बाड़ी वो जो basic geometry है वह आपकी क्या लाई यह आपकी लॉन पर जाएगे के हो आपकी एक्षियल पोजिशन करना पसंद करेंगे यानि की यहां पर लोन पर यह दो is यहां पर आपका एक F आ गया है, यह CL हो गया है, यह F, अलोन पर आपका पार्टिसिपेट नहीं करेंगे, तो net geometry आपकी, इस वन, इसको आप बोलेंगे, P6, ठीक है, नेक्स्ट जो आपका एक्जामपल है, वो, इस वन इस, 2 and 3, इसे आपका एक्जामपल है, इस एक्जामपल 2, इसना आप हाइलाइशन गणाएंगे, तो 1 प्लस 2, 8 प्लस 2, इस जिरो प्लस 0, that is equals to 5, यही, SP3 हाइलाइशन, इसका इस जाट रस्टिक्टर बनाएंगे, 3, 4, 5, 6, और यह, 7, 8, एक फ्लोरिं अटम ही आगया, एक फ्लोरिं आटम ही आगया, एक फ्लोरिं आटम ही आगय इसके पास आपके 3 लोन पेर हैं और 2 बॉल्ड पेर, तो वही आपकी पुरानी बार के भी, यहापकी इक्टोलिय बैलेंसीद हो गई, और यह, इस जिरो गई, यहापर आपके लोन पेर आगयें, तीनों बैलेंसीद पर, जड़ी, यह आपका F, यह आपका F, तो यहापर ज यह रेक्ट में हो गई, तेके जिसकों आपके सकते हैं, लिनेर, तो linear shape केवल SP highlightर आपके SP 3D highlightर के टे से में हो जाएं कि, जब आपका 3 लोन पेर हैं और 2 bond pair का case हो, अब जो है नम में हम दो, SP3 D2 highlightर के डिसकस करेंगे, तो इसमें आपके bond pair sigma plus loan pair ता जो sum होता, that is equals to 6, और जो normal से metric होगी है, इसकी, that is octahatter, ठीक है, यह ज़िदी आपके इसके पास, मालने ज़िदी, आपके 6 bond pair है, प्लस 0 loan pair है, तो आपके shape होनी होनी है, octahatter, और सारे इनिलाइंटीज की ओने यह जी आपके 5 पॉंट पियर है प्लस वन लोन पियर है तो आपकी जो शेप होती है एक बैलेंसी पर लोन पियर आयाता है तो आपकी जो शेप होती है वो स्कॉयर पियर आपके बैलेंसी पर लोन पियर लगा लिए उससे कोई फरक नहीं पढ़ लिए है आपके यहाँ पर चार पॉंट पियर हो प्लस दो लोन पियर हो तो उस केस में जो मेट्री जो आपकी जिसे आपकी यह उदाती है और इन पर लोन पियर लोन कर रहा है इसका एक्जामपन जैसे आपका जैड़ी F4 है ठीक है इसकी जो जमेंट्री आपकी यह आपकी स्कॉयर प्लानर होती है तो यह लोन पियर पार्टिसिपेंट नहीं करते हैं तो यह F4 F5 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 इस तरीक से जो है운स스τιंस की जो prêtres हैं उनको बताते हैं जो kilometres में और भी बहुँस सारे MNLiS लगते हैं exceptions भी होती है scientists की science होगी तो उन cases के बारे में भी हमारेको ध्यान रगना पड़े तो ड्राइगो रूल इस दिस वन इवदा सेंटर अटम बिलॉंस तो थर्ड पीरड और उनवर्ड और और एलेक्ट्रो नेगिटिविटी अफ सरौंडिंग अटम्स इस 2.5 और लेस दें दें हाइबिडाइजिएन इस नोट पॉसिलिए तो इस आपके सरौंडिंग अटम्स की जो है एलेक्ट्रो नेगिटिविटी 2.5 से कम होती है तो हाइड़ाइजिएन नहीं होता जैसे हाइड़ोजन आइस की 2.1 होती है आपकी इस अलफर की भी कम होती है तो इन सब में आपका कोईवी हाइड़िशन नहीं होता जाइड़ोजन नहीं होता जाइड़ोजन नहीं होता प्रू भी के काथ जाइचे झालफर की आपका कि मासला सावाण तो खango कोईबन नहीं होत dieser जाइड़ोजन नहीं होता जाइड़ोजन नहीं होता झाल होता झाल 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 झाल